Private Limited के फायदय और नुक्सान क्या है इसे समझने से पहले आपको Assets and Liabilities का मतलब समझना बहुत जरूरी है For example, Assets मतलब वह चीज़ जो आपको पैसे कमा कर देती है और Liabilities मतलब वह चीज़ जो आप से पैसे खर्ज कराती है तो अगर आपके शेयस किसी Limited Company में है तो अगर वो company bankrupt हो जाती है तो bank आपके सारे assets and liabilities बेच कर वो company के loan amount को recover करने ही कोशिश करेगी और अगर आपके share किसी private limited company में है तो bank company के assets and liabilities बेच कर अपने loan amount को recover करेगी